एक खुबसूरत दिन की बात है एलिस अपनी बड़ी बेहन के साथ पिक्निक पर गई थी उसकी बेहन किताब पढ़ रही थी और हमारी एलिस बोर हो रही थी तब ही एक सफेद खर्गोश वहां से गुजरा वो खर्गोश अपने आप से बात कर रहा था एलिस को बड़ा अजीब लगा खर्गोश ने पॉकेट से एक घड़ी निकाली और बोला अरे अत्मा लेट हो गया मैं एलिस ये सब देखकर हैरान हुई उसे और जानना था और वो खर्गोश के पीछे भागने लगी खर्गोश एक पेड़ के अंदर जाकर कूद गया और एलिस भी उसके पीछे कूद गई अंदर वो गिरती ही जा रही थी जैसे कोई गहरा कुआ हो नीचे और नीचे नीचे गिरते हुए उसे कई चीज़े दिख रही थी फर नीचर, खाने की चीज़ें और बहुत कुछ उसकी जैसे दुनिया ही गोम रही थी आखिर में वो एक गद्दे पर जा गिरी उठते ही उसके सामने एक कॉरिडोर था बहुत लंबा वो उस पे चलके जाने लगी उसे कई सारे दर्वाजे दिखे जो बन थे अच्छानक खरगोश गायब हो गया अब वो सोचने लगी के वो बाहर कैसे निकलेगी तब ही उसे एक टेबल पर एक सोनी की चाबी दिखी उस चाबी को उसने उन दर्वाजों में डाला पर चाबी बहुत छोटी पड़ रही थी यहाँ वहाँ देखने पर उसे परदे के पीछे चुपा हुआ दिखा एक छोटा सा दर्वाजा और उसमें चाबी डालते ही दर्वाजा खुल गया दर्वाजा खुलते ही उसने देखा एक बहुत खुपसूरत बाग पर एलिस वहाँ जा नहीं पा रही थी क्योंकि दर्वाजा बहुत छोटा था वो जब वापस अंदर आई टेबल पर एक बॉटल रखी हुई थी जिस पे लिखा था ड्रेंक मी एलिस उसको पीने लगी जितना वो उसे पीते जा रही थी उतनी ही वो छोटी होती जा रही थी अब वो इतनी छोटी हो गई थी कि वो दर्वाज से बहार निकल सकती थी पर जब उसने चाबी की तरफ देखा तो पता लगा कि वो उस तक पहुँच नहीं पाएगी वो रोने लगी तभी उस फ्लोर पे एक केक दिखा और उस केक पर लिखा था इट मी एलिस ने उस केक से एक टुकडा निकाल कर खाया खाती ही वो वापस बड़ी होने लगी अब वो चाबी तो उठा सकती थी पर उस दर्वाज से कैसे निकलेगी एलिस बहुत दुखी हो गई वो फिर से रोने लगी वो इतनी रोई के पूरा कमरा आसों से भर गया तब ही वो खरगोश वहां से जल्दी से भाग गया एलिस ने अवाज दी रुगो मेरे बात सुनो मेरी मदद करो पर वो जाता रहा उसने मुड़ के देखा तक नहीं पर जाते हुए उसके गलव्स और हैंड फैन नीचे गिर गए एलिस ने उसका फैन उठाया और जैसे ही उसने उस फैन से हवा की वो फिर छोटी होने लगी फिर वो स्लिप होकर अपने आसों में गिर गई एलिस और कई जानवर भी उसमें बहके निकलने लगे जब वो बहार निकले तो सब भीग चुके थे एलिस को फिर से वो खरगोश दिखा खरगोश को लगा कि एलिस उसकी नौकर है उसने उसे उसके घर जाके उसके गलव्स और हैंड फैन लाने को कहा एलिस जंगल में खरगोश के घर गई अंदर जाती ही उसे गलव्स और हैंड फैन मिल गए टेबल पर एक बॉटल भी विखी उसने बॉटल लेकर वो जादुई शर्बत पूरा पी लिया वो इतनी बड़ी हो गई कि घर के अंदर हिल भी नहीं पा रही थी दूसरी तरफ खरगोश एलिस के लिए वेट कर रहा था एलिस से डर कर सारी जानवर घर पर पत्थर फिखने लगे जो भी पत्थर एलिस के पास आ रहा था वो केक बन जा रहा था एलिस की केक खाती ही फिर छोटी हो गई और उस घर से निकल सकी पर इस बार वो बहुत ज़्यादा छोटी हो चुकी थी इतनी छोटी के वो पेड़ पौदों के बीच गुम हो रही थी वापिस नॉर्मल साइज में कैसे आये वो उसे दूर एक पपी दिखाई दिया उसने उसे अपनी तरफ बुलाया उसके पास आते ही उसे पता चला कि वो कितनी चोटी हो गई थी वो पपी के कुछले जाने से बाल बाल बची वो भागती हुई एक मश्रूम से जा टकराई उस पे एक ब्लू कैटरपिलर बैठा था एलिस ने उससे पूछा कि मैं कैसे नॉर्मल हो सकती हूँ कैटरपिलर मुश्कुरा कर बोला मश्रूम का एक साइट तुम्हे छोटा कर सकता है और दूसरा बड़ा एलिस ने एक छोटा मश्रूम का टुकडा खाया और वो इतनी बड़ी हो गई कि उससे अपने पैर ही नजर नहीं आ रहे थे तो अब नॉर्मल होने के लिए उसने दूसरे साइट से मश्रूम खाया दोनों साइट से थोड़ा थोड़ा खाके वो आखिरकार अपने नॉर्मल साइज में आ गई दोनों साइट से अपने हाथ में एक एक टुकडा लेकर रखा आगे बढ़ते हुए उसे एक छोटा सा घर दिखा पर उसके अंदर जाने के लिए उसे फिर छोटा होना था मश्रूम का टुकडा खाके वो छोटी हो गई घर के अंदर एलेस किचन में पहुँची और वहीं एक मोटा बिल्ला भी था एलेस पे हस रहा था एलेस पे पहली बार कोई मुस्कुराता हुआ बिल्ला देखा उसने पूछा आपका बिल्ला हस क्यों रहा है क्यूंके ये एक चशर कैट है औरत ने ऐसा कहा तब ही वो बिल्ला गायब हो गया और ओरत का बच्चा रोने लगा ओरत ने बच्चा एलस को दिया तुम इसे सिलाओ जब तक ये सोना जाए मैं कुईन के साथ क्रौकरी खेनने जा रही हूँ एलस ने बच्चे को खिलाना शुरू किया तब ही वो बिल्ला वापस सामने आ गया और हसके बूलने लगा तुम्हें मैट हटर और मार्चेर को ढूनना होगा समलके वो दोनों पागल है ये कहके वो बिल्ला फिर से गायब हो गया एलिस ने घुस्से में बिल्ले से ऐसा कहा तुम ये बार-बार गायब होना और वापस आजाना बंद करो मुझे डर लग रहा है बिल्ला फिर से आया और बोला ठीक है ठीक है मैं आइस्ता आइस्ता गायब हो जाता हूँ पहले पूँच गई फिर पेट और पैर सिर्फ चेहरा ही रह गया था एलिस बाहर गई और उससे मांच हैर का घर मिल गया मांच हैर मैट हैटर के साथ चाय पी रहा था मांच हैर के कानों के बीच अजीब से बाल थे एलिस को समझ भी नहीं आया के क्यूँ और मैट हैटर ने एक हैट पहन रखा था एक चूहा अराम से टेबल पर सोया हुआ था और ये दोनों इसे तक्या की तरह इस्तिमाल कर रहे थे एलिस के आती ही दोनों चिलाए के जगा नहीं है इतनी सारे तो जगा है मैट हैटर एलिस से पूछता है क्या तुम जानती हो ये चूहा ऐसे क्यूँ सो रहा है तुम बताओ क्यूँ मुझे नहीं मालूम एलिस इन दोनों की बातों और सवालों से परिशान हो गई ये सबसे बेकार मीटिंग थी एलिस को एक दर्वाजा दिखा एक पेड़ के बीच में अंदर आती ही उसे एक गुल्डन चाबी मिली उस चाबी से एक दर्वाजा खुला गार्डन का गार्डन बहुत खुबसूरत था ये गार्डन था कुईन ओफ हार्ड्स का और सारे वाइड रोजिस को रैड पेंट किया जा रहा था सारे लोग ताश के पत्तों जैसे थे एलिस ने पूछा तुम क्यों कलर कर रहे हो सब वाइड रोजिस को रैड गार्डनर बोला कुईन को रेड रोजिस चाहिए थे लेकिन हमने गलती से वाइड होगा दिये कुईन को मालूम पड़ा तो हमारी मौत हो जाएगी तब ही कुईन ओफ हार्ट्स वहाँ आई उनके सिपाही सारे ताश के पत्तों जैसे थे पहली बार दिखी इस लड़की को कुईन ओफ हार्ट्स ने क्रॉकी खेलने को बुलाया एलिस ने ऐसा क्रॉकी फिल कभी नहीं देखा था पहले हेड हॉक्स बॉल बने थे और फ्लैमिंग गोड्स मैलेड्स गेम के बीच में खिलाडी एक दूसरे को हेच हॉक्स फेक कर लड़ने लगे इस से कुईन को बहुत बुरा लगा वो गुस्से से चिलाई सब ही खिलाडियों के सर कलम कर दिये जाए उन्होंने क्रॉक्या पार्टी कैंसल कर दी तब ही एक आवाज आई कोट में केस शुरू हो गया है सभी कोट की तरफ गए कुईन की किचन से पाई चुराने वाले जैक आव हार्ट्स पर कोट केस था कुईन हाजसे के वक जैक आव हार्ट्स को नहीं पकड़ पाई थी तो सजा कैसे देती जैक अफ हार्ट्स को कैद करकर रखा गया था खरगोश ने एक कागस से पढ़ना शुरू किया एक इत्वार की बात है हमारी कोई ने एक डिलिशेस पेस बनाए था और जैक अफ हार्ट्स ने उन्हें चोरा लिया योरॉनर ने चिला कर कहा पहले विटनिस को बनाए जाए पहला विटनिस मैड हैटर था मैड हैटर के बात करते करते एलिस अचानक से बढ़ने लगी खरगोश ने एलिस को विटनिस स्टैंड पर आने के लिए कहा अपना नाम सुनती ही एलिस खड़ी हो गई वो इतनी बड़ी हो गई थी कि उसकी ड्रेस जूरी के बेंच पर अटक गई वो बेंच उल्टी हो गई और कुछ जूरी मेंबर्स भी गिर गए कुईन ने एलिस को सब कुछ बताने को कहा पर एलिस ने बोला मुझे कुछ नहीं पता कुईन चिलाई नहीं पता इसका भी सर कलम कर दिया जाए आपके हुकम मैं क्यों मानूँ आप मेरी शहजादी नहीं है आपका कोई हक नहीं बनता मुझे जैसे ही एलिस ने ये कहा कुईन, किंग और सारे ताश के पत्ते एलिस की तरफ बढ़ने लगे एलिस ने उनको पकड़ने की कोशिश की पर वो एलिस को तुफान बनकर गेरने लगे और उसे भी अपने अंदर खीच लिया भूम भूम के एलिस उन ताश के पत्तों के साथ पहुँच गई हरे पत्तों और फूलों के भी उसी गार्डन में उसकी बेहन ने उसे आवाज लगाई जब वो उठी तब समझी कि ये सब एक ख्वाब था अरे अरे ये तो ख्वाब था क्या ख्वाब था वाओ आपी क्या बताओं मैं अपना ख्वाब आपको एक खरगोश जैकिट पहना हुआ था झाल